नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार में क्या बड़ा सियासी उलटफेर होने वाला है। देखिए, नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री, जिन्होंने गैर भाजपाई दलों को एकजुट किया, तेईस जून को बिहार में ही बैठक हुई, पटना में बैठक हुई, सीएम आवास में बैठक हुई, उसके बाद कई सारी बैठकें हुई, जिसके बाद उस गैर भाजपाई दलों के समूह का नाम पड़ा India, Indian National Developmental Inclusive Alliance. हमारे साथ संतोष सिंह जी हैं, द इंडियन एक्सप्रेस के सीनियर असिस्टेंट एडिटर हैं। हम इनसे समझेंगे, आसान शब्दों में जानेंगे कि बिहार में क्या सच में सियासी उलटफेर होने वाला है, क्योंकि अब सच में JDU नाराज है। सीट शेयरिंग की बातें कब से अटकी हुई है, बहुत ज़्यादा डिले हो गया। संजय झा बिहार सरकार के मंत्री ने कहा, केसी त्यागी ने कहा, इसके अलावा आज अशोक चौधरी भी कह रहे हैं कि राजनीतिक संभावनाओं का खेल है, कब क्या हो जाए मुझे क्या पता। जो झंझलाहट है JDU की, गुस्सा, नाराजगी अब तो दिखने लगी है, सतह पर खुल के आ रही है।
हाँ, वो आप केंद्र से लेकर केंद्रीय आप सेंट्रल लीडर अगर JDU का देखें, केसी त्यागी वहाँ बोल रहे हैं, यहाँ संजय झा भी मुखर हुए हैं, विजय चौधरी हुए हैं, ऊपर आप अशोक चौधरी की बात कर रहे थे, सब खुल के बोल रहे हैं। पूरी तरह से नाराजगी। आप देखिए, उन लोगों ने पूरा प्रयास किया था कि इंडिया ब्लॉक, इनका कहना यह है कि जब इतना अभी राम टेम्पल की इनाग्रेशन की बात चल रही थी तो एक आप समेकित एक काउंटर मूव सोचते, उसके हिसाब से इंडिया की यात्रा करते, आप फिर से Congress की यात्रा शुरू कर रहे हैं। अपने कॉन्फिडेंस में अपने पार्टनर को नहीं लिया, अलायंस पार्टनर को नहीं लिया, अखिलेश जी को नहीं लिया, लालू जी को नहीं लिया।
मतलब Congress मनमानी कर रही है, आप मान सकते हैं।
अब मैं ये शब्द में इस्तेमाल नहीं करूंगा, वो का, उनका ये कहना है कि Congress अपने एजेंडे के हिसाब से चल रही है और ये इंडिया ब्लॉक को जिस तरह से होना चाहिए, वो कह रहे हैं कि मान लीजिए कि फरवरी मार्च में चुनाव हो जाए तो हमारे पास समय कहाँ है, हम अभी सीट शेयरिंग में अटके हुए हैं। विजय चौधरी ने कहा कि भाई हम जो बातचीत कर रहे थे जो जून में, वहीं हम जून पर अटके हुए हैं। तो ये जो सारा जो मुहिम है वो एक तरह से अभी मान मान के ये दोराहे पर आ गया है। अब पूरा कॉल कल के खड़गे जी के, मल्लिकार्जुन खड़गे का जो बयान है कि दस पंद्रह दिन में डिसाइड होगा, उस बयान से काफ़ी तल्खी और बढ़ गई है।
मतलब आपको लगता है जैसे से नीतीश कुमार को कन्वेनर बनाने की बात हुई, राष्ट्रीय संयोजक बनाने की बात हुई, अब तो उस पर भी सस्पेंस बरकरार है।
हाँ, उन्होंने कहा ना कि कौन किसको क्या पद मिलेगा।
आप तो कौन बनेगा करोड़पति ऐसा सवाल पूछ रहे हैं, व्यंग कर दिया।
हाँ, व्यंग कर दिया उन्होंने दस पंद्रह। तो इससे एक तरह से ठीक है, आप ये मान सकते हैं कि JDU एक तरह से माइंड गेम खेल रही थी, पब्लिक डोमेन में आ गया, इनको एम्बेरसमेंट भी हुआ नहीं हुआ, लेकिन अब Congress खुद निर्णय लेने की वो लगता है कि हम ही सब कुछ निर्णय लें, तो इनको जब कुछ सबको बुलाना चाहिए था। आप सिंपल वर्ड में वो कहते हैं कि Congress को सर्वाइवल का सोचना चाहिए, JDU का लाइन है वो रिवाइवल का सोच रही है। तो सर्वाइवल और रिवाइवल के बीच का जो ये जो ये, ये तनातनी चल रही है ना, इसके कारण से सारी समस्या हो रही है।
लेकिन सर, आप तो नज़दीक से सबको जानते हैं, नीतीश कुमार को भी बेहद करीबी से जानते हैं। आपको लगता है नीतीश कुमार को ये सब बातें बर्दाश्त होती नहीं है, ये सब चीज़ें वो नहीं सह पाते हैं, जिस तरह से Congress का जो नेचर है।
नहीं, वो आप देख रहे हैं कि अलायंस पार्टनर के रूप में वन ऑन वन उनकी बातचीत अभी तो हमको नहीं लगता है डायरेक्टली हो रही है, जो लीडर्स के थ्रू जो हो रही, जो फाइव मेंबर कमेटी है जिसमें कि उसमें मोहन प्रकाश है, उनके थ्रू हो रही है, सीट शेयरिंग के लिए सबको कहा गया है, लेकिन उसमें बातचीत नहीं बढ़ी है। लेकिन इतनी बात तय है कि जो स्थिति जो एक तरह से ग्राउंड किया था Congress ने मुंबई की मीटिंग के बाद, तो वो हमको लगता है कि वो अब ऊपर नहीं जा करके थोड़ा सा वो डाउन डाउन हिल की तरफ जा रहा है। इनको लग रहा था कि तीन स्टेट में चुनाव हारने के बाद Congress में थोड़ी सी नरमी आई होगी, वो एकोमोडेट करेगी। अरे भाई, रीजनल पार्टीज के लिए आप स्पेस क्रिएट करेंगे जहां आपका स्टेक नहीं है, वो होता हुआ नहीं दिख रहे हैं। आप महत्वपूर्ण पद देंगे। आप मान लीजिए कि बिहार क्रॉस कर रहे हैं, मान लीजिए उस वही लेग है, अगर वो उनका कहना हो अगर इंडिया यात्रा होती, सबको कॉन्फिडेंस में लेते, आप नीतीश कुमार की अवेलेबिलिटी दे देते, तेजस्वी का लेते अवेलेबिलिटी, इवन लालू जी का अवेलेबिलिटी लेते, उपलब्ध है कि नहीं, अखिलेश का लेते, जो भी पार्टनर हैं आपको उसके हिसाब से करते, तो वो एक नैरेटिव सेट होता, वो होता हुआ नहीं दिख रहा है।
मतलब आप मान रहे हैं कि अभी तक एनडीए के साथ लड़ाई में इंडिया काफ़ी पिछड़ रही है, काफ़ी पिछड़ी हुई है अभी तक, तो मान सकते हैं।
हाँ, मान सकते हैं, क्योंकि उनकी उनकी स्ट्रेटजी, काउंटर स्ट्रेटजी ही तैयार नहीं हुई है ना। उनका कोई होता है ना कि कोई ब्लू प्रिंट तैयार हुआ, उनमें तो पद किसको क्या दें, आपका एजेंडा क्या है, वो एक एक स्मॉल टाइम फ्रेम के लिए एजेंडा शुरू करते हैं। तीन इलेक्शन आ गया तो नीतीश कुमार का जो कास्ट सर्वे वाला था वो एजेंडा कर दिया, ओबीसी वाला पिच को उसको रेज करना शुरू किया। अब एक यात्रा खत्म हुई, दूसरी यात्रा पर Rahul gandhi निकल रहे हैं, तो उनका कहना है कि आप अपनी यात्रा कीजिए, इंडिविजुअल यात्रा कीजिए, लेकिन इंडिया ब्लॉक का क्या, हमारे इंडिया ब्लॉक का जो नैरेटिव है वो बताइए ना कि अब जनता को एनडीए को कैसे काउंटर करेंगे। और ख़ास करके उनकी जो चिंता या दुश्चिंता जो बोलिए, बाईस जनवरी का जो एक तरह से पूरा बिल्डअप है राम टेम्पल को लेकर के, इनाग्रेशन को लेकर के, उनका कहना है कि एक सोशलिस्ट कैंप की तरह से एक काउंटर मूव जो कास्ट सर्वे के थ्रू हमने दिया था, उस नैरेटिव के साथ हमको जाना चाहिए था, बिना किसी उसको प्रतिकार किए हुए सॉफ्ट हिंदुत्व को प्ले करते हुए जाना चाहिए। तो प्रतिकार करने की कोई ज़रूरत नहीं, बहुत सारे नेताएं कह रहे हैं हम जाएंगे, आमंत्रण की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन सब जान रहे हैं कि बीजेपी का स्ट्रांग पॉइंट है, इसको काउंटर करने की ज़रूरत थी।
अच्छा, आप मानते हैं एक, जैसे एक ढांचा तैयार हुआ है इंडिया, नीतीश कुमार उसके एक मणि के समान है जिन्होंने सबको एकजुट किया था। क्या सच में राजनीतिक संभावनाओं का खेल है? कुछ देर पहले मैंने अशोक चौधरी से पूछा, उन्होंने कहा कि हाँ राजनीतिक संभावनाओं का खेल है, आप तो बेहतर समझते हैं। आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी चाहें कि उस पूरे जो जो पूरा जेवर बनकर तैयार हुआ है उसमें से उस हीरे को ही निकाल के ले आए, यानी कि नीतीश कुमार को ही निकाल के ले आए? क्यों नहीं नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाए, एनडीए कर सकती है।
ये देखिए, आपका इंटरप्रिटेशन मैं इसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मैं इसको पुट करूंगा। बीजेपी जरूर चाहेगी कि भाई ये जो मुहिम बिल्डअप हो रहा है वो अपने ही बर्डन से गिर जाए, हमको कुछ नहीं करना पड़े, अपनी ही गलती से गिर जाए, मैंने crumbling under under its own weight कहते हैं ना, वो अपने वेट के अंदर गिर जाए।
अपने ही गलती से गिर जाए।
तो वो एक जो एक तरह, मैं ये नहीं कहूँगा कि डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हुआ, ये पूरी तरह से सीमेंटेशन ही नहीं हुआ है। डिसइंटीग्रेट तो तब ना होगा जब इंटीग्रेट होइएगा, तो इंटीग्रेशन ही नहीं हुआ है, तो उसके कारण से यहाँ एक समस्या आ रही है। और ये मुहिम अगर टूट जाएगी, एवरीबडी नोज कि भाई इस चीज़ के पायनियर नीतीश कुमार थे, और इस सारे मूवमेंट सूत्रधार यहीं थे, यहीं से स्टार्ट हुआ।
सूत्रधार उसके
बाद में Congress ने बड़ी पार्टी होने के रूप में उसको हाईजैक कर लिया, उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन यहाँ बात थी कि एक इनको JDU का क्या क्या मांग है, एक आप इम्पोर्ट
लेकिन छोटी पार्टी होते हुए JDU ने एक बड़ा रोल अदा किया।
कल कल बड़ा रोल अदा किया। कल आई थिंक अखिलेश जी का बयान था, अखिलेश यादव का, कि छोटी पार्टी के नेता भी प्रधानमंत्री बने हैं। ये क्या सजेस्ट करता है कि एक तरह से जो सोशलिस्ट कैंप है ना इंडिया ब्लॉक के अंदर में, वो एक साथ है और उनके साथ और भी लोग हो रहे हैं। कल को मान लीजिए कि ऐसी स्थिति आ जाए कि अब सबको हो जाए कि तो थोड़ा सा केरला आ जाए, थोड़ा सा वेस्ट बंगाल इनके सपोर्ट में आ जाए, तो फिर से Congress अलग थलग हो जाएगी। तो ये बनने के पहले ही ये बिखर जाएगा। तो ये अभी जो इस दोराहे पर आ गई है, तो अभी Congress को कॉल लेना है। मैं ये फिर से कहता हूँ कि again ten ten fifteen days would be very crucial.
लेकिन सर टेन फिफ्टीन डेज आप भी करें, टेन फिफ्टीन डेज तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। फिर आप समय जा रहा है, आप करें फरवरी एंड में और मार्च के फर्स्ट में चुनाव अनाउंस हो जाएगा, तो फिर तैयारी कब करेंगे? कैंडिडेट जो है वो क्षेत्रों में कब निकलेंगे?
आप इंडिया ब्लॉक की मीटिंग बुलाएंगे तब तो, आप वो भी तय नहीं है।
अभी तो वो भी तय नहीं है।
दस दिन पंद्रह दिन आप कह रहे हैं, <clears throat> उन, उनका सारा फोकस जो है किस चीज़ पर चला गया है, उनकी Rahul gandhi की यात्रा पर चला गया है। तब तो ये एक तो इंडिविजुअल पार्टी का एजेंडा होगा, फिर नीतीश जी अब अपने झारखंड यात्रा पर चले जाएंगे।
तो, तो अंतिम सवाल फिर मेरा यही है, तब नीतीश कुमार एनडीए में जा सकते हैं, ऐसा हो भी सकता है अगर राजनीतिक संभावनाओं का खेल है तो।
हम्म। आपने अशोक चौधरी से बातचीत की, भाई वो पार्टी के इंटरनल नेता हैं, किस किस लेवल से किस बातचीत हो रही है, JDU माइंड गेम तो कर ही रहा होगा निश्चित रूप से। ये
नहीं, क्योंकि आप जानते हैं नीतीश कुमार को हमने कहा बेहतर तरीके से जान सकते हैं, तो नीतीश कुमार कुछ भी कर सकते हैं फिर।
इनको लगता है टेस्टेड एंड ट्राइड, ये इनका ट्विन ट्रैक, मैं पहले भी बोला था कि ट्विन ट्रैक पॉलिटिक्स के माहिर आदमी हैं, तो अब पॉलिटिक्स में तो कुछ भी संभव है। अब मैं नहीं कह रहा हूँ, कोई इन्फॉर्मेशन बेस नहीं है कि कोई चैनल ओपन हो गया है, लेकिन ये नीतीश कुमार एक बिहार की राजनीति के उभयनिष्ठ तत्व हैं, इधर भी जा सकते हैं उधर भी जा सकते हैं, यही इनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है।
नहीं,
तो इस इस पॉलिटिक्स को वो प्ले करेंगे, उसमें कितनी सच्चाई है नहीं है, लेकिन हाँ चेस तो चल रहा है दोनों तरफ से,
चेस खूब चल रहा है। अगर कह सके कि ऑल इज़ वेल है तो ऑल इज़ वेल तो नहीं है,
एकदम ऑल इज वेल नहीं है, निश्चित रूप से ऑल इज वेल नहीं है। ऑल इज वेल अगर होता तो इतनी चर्चा ही नहीं कर रहे होते हम लोग।
इतनी चर्चा नहीं कर रहे थे हम लोग। हमारे साथ संतोष सिंह जी थे, द इंडियन एक्सप्रेस के सीनियर एडिटर हैं। आ, समझ सकते हैं आप क्या बातें हो रही हैं। ऑल इज़ वेल तो बिल्कुल नहीं है। और जहाँ तक बात सीट शेयरिंग की हो रही है, काफ़ी डिले हो चुका है, सब कोई मान रहे हैं। लेकिन नीतीश कुमार जो गेम खेल रहे हैं, जो चाल चलते हैं, नीतीश कुमार क्या फैसला ले रहे हैं? देखिए अभी तो रामलला आएंगे, राम मंदिर का उद्घाटन होना है, उसके बाद क्या सच में एक परिवर्तन होना है, नया साल, क्या बिहार में फिर नई सरकार? उम्मीदें तो हैं लोगों को, चर्चाएं हो रही हैं, कयास लगाए जा रहे हैं और राजनीतिक गलियारों में गर्माहट भी है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।